असलाम आलेकुम दोस्तों आज का वीडियो में 5 मिश्टिक बताने वाला हूँ अगर आप भी न्यू हेर लोशन यूज़ करते हैं ये 5 मिश्टिक और वो लोग को पता भी नहीं सलता है न्यू हेर लोशन से कितना लोग है और फिर चला भी जाता है और कितना लोग को तो साइज करके यूज करने लगते हैं ये नहीं करना है आपको जब आप फर्स टाइम न्यू हेर लोशन यूज करेंगे जो बचा हुआ बाल है उसको भी क्लेन करा लेना है ताकि जितना भी डेंड्रॉप और आपका सार में जितना कच्ड़ा है वो सार मिस्टेक कोई भी है यूस करना है ताकि उसमें ज़्यादा इन रहता है और यह भी नहीं आपको दो टाइम यूज करना है न्यू लोशन तो यूज करें आप सुबह में बस एक टाइम अच्छा से क्लीन कर ले और नाइट टाइम में आप बस आपना सार को धोले उसके बाद आपना नामार का मिस्टेक आपको कोई भी साइज का डेर्मा रोलर नहीं यूज करना है 0.25 या 0.5 यम यम का होना चाहिए न्यू हेर लोशन यूज करने से पहले आपको डेर्मा रोलर से 2-3 मिनेट अच्छा से अपना स्कार्ट में मसाज कर लेना है डिर्मा रोलर आपका स्कार्ट में ब्लड इस्ट्रीम का आपको हक्ता में बस दो तीन दिन यूज करना है ज्यादा यूज करेंगे तो आपका स्कार्ट में इंफेक्शन का इस्टेक जब आप न्यू हेर लोशन यूज करेंगे आपको एक schedule बनाना पड़ेगा यह नहीं कि जब मिलेगा time night या day उस time में यूज कर लेंगे ऐसा नहीं करना है आपको आपको same time यूज करना है कभी जल्दी में अगर आप by the way एक time भूल गए तो आप next time आप नहीं भूलें और night time में यूज कर लें आप यूज करेंगे तो आपका scar बिल्कु ड्राइ होना चाहिए और कुछ देर आज से अच्छा से massage का लिस्टेक कोई भी company का तेल या cream नहीं यूज करना है उससे पहले आप बहुत सारा company का तेल और cream यूज कर चुके हैं अगर तो आप दो तीन घंटा उस टाइम में नहीं यूज करें क्यूंकि क्यापका बज़े से आपका scar में temperature ज्यादा जब आप new hair lotion यूज करेंगे उसके साथ आपको कोई भी company का vitamin जो hair related हो जैसे की biorin biorin और जैदा company का रहता है उसके बाद आपको पूरा complete result यूज आप खरीद करने चाहते हैं तो आप Amazon से online से मंगा सकते हैं अभी तक वीडियो को like नहीं कियें तो वीडियो को like करें comment करके बताएं कैसे लगा है अच्ची अबें भीडियो को वीडियो का झाल पूरा बादेन पूरा पूरा झाल झाल झाल